हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। और सबसे पहले तो मैं आप सभी का welcome करता हूं, जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं जो इस सेशन में आए 24-25 में, अब उनको एक बेहतरीन कंटेंट मिलना चाहिए, तो वो सब इसमें मिलेगा, सारी चीज़ें आपको गाइडेंस भी मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब वगैरह कर लेना, ठीक है, क्योंकि लाखों बच्चों को भरोसा इस चैनल पे है, तो मैथ्स का एक बेस्ट कंटेंट मैं आपको दूंगा, ठीक है। चलिए इसकी मैं बात करता हूँ कि अब इस वीडियो में देखो, आपको मैंने पहले वीडियो में बताया था Road MAP के भाई क्या क्या पढ़ना है। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि यार कौन से चैप्टर्स में क्या क्या डिलीटेड है और कौन से फुल चैप्टर डिलीटेड है। अब एक डाउट आ सकता है, अब आपको जो बुक मिली होगी ना स्कूल से, अभी मैं बात ऑफलाइन में जैसे मैं पढ़ाता हूँ तो मुझे पता है बच्चों को जो बुक मिली है किसी किसी स्कूल में पुरानी बुक दे दी है, ठीक है, तो वो परेशान है कि कौन सी एक्सरसाइज डिलीटेड, तो इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। अच्छा, आपके पास ऑलरेडी नई बुक है, अच्छा डिसाइड कैसे करें वो भी पता लग जाएगा, लेकिन अगर आपके पास नई बुक है तो भी मैं कुछ पॉइंट बताऊंगा कि कुछ कुछ चैप्टर्स में आपको पुरानी वाली बुक से या मेरे किसी वीडियो से मैं रेफरेंस दे दूंगा, उससे वो चीज़ कर लेना, क्योंकि वो पेपर में आती है, सैम्पल पेपर में भी आप देख सकते हो, तो इस वजह से आपको करनी है, चाहे वो बेशक इसमें डिलीट हो गई हो नई बुक में, तो मैं आपको बताता चलूंगा। तो इसलिए वीडियो दोनों ही बच्चों के लिए हेल्पफुल है, जिनके पास नई बुक है और जिसके पास गलती से ओल्ड बुक है, या फिर कभी-कभी भाई की बुक यूज कर लेते हैं ना, दो साल पुरानी है उसका यूज कर रहे हैं, तो दोनों लोगों के लिए भी बेनिफिशियल है। चलो पहले मैं ये क्लियर कर दूं कि आपको डिसाइड कैसे करना कि आपके पास नई बुक है या पुरानी बुक है। तो अगर पहले चैप्टर में, यानी चैप्टर वन रियल नंबर जो आपका है, उसमें अगर आपकी बुक में एक्सरसाइज 1.1, 1.2, 1.3, 1.4 है, चार एक्सरसाइज हैं, इसका मतलब आपकी ओल्ड बुक है। यानी आपको हो सकता है स्कूल वाले ने या स्टेशनरी वाले बुक वाले ने आपको हो सकता है नई बुक के पैसे तो ले लिए लेकिन दे दी पुरानी बुक, ठीक है, समझ रहे हो। और अगर आपकी बुक में सिर्फ 1.1 और 1.2 है, इसका मतलब आपकी जो बुक है वो न्यू है। तो ये डिसाइडिंग फैक्टर तो मैंने पहले ही क्लियर कर दिया। अभी अपनी एनसीईआरटी उठाओ और देखो कौन सी बुक है आपकी, ओल्ड या न्यू है, और कमेंट सेक्शन बता दो भाई, ठीक है। चलो अब मैं आपको ये बताऊंगा कि जिनके पास ओल्ड बुक है तो उनको कौन कौन सी एक्सरसाइज नहीं करनी है उस बुक के हिसाब से, मतलब समझ रहे हो, ओल्ड बुक के हिसाब से, ये नहीं कि पता चले नई बुक में तुमने कंपेयर कर लिया और उससे कर दिया, तो मैं उससे बता रहा हूं। और साथ के साथ ये भी बताऊंगा कि जो एक्सरसाइज डिलीटेड हो गई हैं तो भी जिन बच्चों के पास न्यू बुक है उनको क्या क्या ध्यान रखना है और पुरानी बुक से क्या क्या करना है। अगर आप पुरानी बुक से नहीं करना चाहते हो तो भी मैं आपको सजेशन दे दूंगा, उसकी भी कोई दिक्कत नहीं। चलिए स्टार्ट करते हैं, बताते हैं। तो रियल नंबर्स में अगर हम बात करें, अगर आपके पास पुरानी बुक है तो उसकी 1.1 और 1.4 एक्सरसाइज डिलीटेड है, ठीक है। चलो दो एक्सरसाइज डिलीट है, आप कर लो डिलीट, क्रॉस मार लो। पॉलिनोमियल में 2.3, 2.4 डिलीटेड है, ठीक है। और पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन में 3.1, 3.5, 3.6, 3.7 ये डिलीटेड है, ठीक है। लेकिन आपके पास अगर पुरानी NCERT की बुक है तो आप 3.1 कर सकते हो क्योंकि ग्राफिकल मेथड है। और इसके बाद जो 3.5 में सिर्फ जो वर्ड प्रॉब्लम है, मतलब इन, इन एक्सरसाइज में 3.5, 3.6 और 3.7 में जो वर्ड प्रॉब्लम जो कोर्स में है, अब आपको पता तो होगा नहीं कौन सी कोर्स में है, क्योंकि देखो वर्ड प्रॉब्लम किसी भी एक्सरसाइज से आ सकती है, ठीक है। कुछ मेथड डिलीट हो गए हैं इस वजह से ये एक्सरसाइज डिलीटेड है, लेकिन कुछ वर्ड प्रॉब्लम काम की है इन एक्सरसाइज से। अगर आपको इन सब चक्कर में नहीं पढ़ना है, पुरानी पीडीएफ का यूज नहीं करना है, तो अपने ही चैनल पे अ, अगर आप प्लेलिस्ट में जाओगे आपको वन शॉट वीडियोस मिल जाएंगे, आप उसको देख लेना, तो आपको फिर जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो ये मैंने कंक्लूजन बता दिया है। तो अगर आपको वर्ड प्रॉब्लम, इसमें मतलब आपको एक्स्ट्रा प्रॉब्लम क्या करना पड़ेगा, वर्ड प्रॉब्लम पे प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इस चैप्टर में, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया क्योंकि ये काफी बार अच्छे गड़बड़ कर देते, फिर नंबर गड़बड़ हो जाते हैं। अच्छा, दूसरा, अगर आपने देखो जब तक हम लाइफ में कभी टारगेट से नहीं चलते ना तब तक ब-, अच्छा नहीं होता है। तो मैंने क्लास टेंथ का एक Road MAP बनाया था कि आपको किस मंथ में कौन सा चैप्टर कवर करना है, तो इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में, ये वीडियो जरूर देख लेना, ठीक है। अच्छा, अब आते हैं नेक्स्ट चैप्टर क्वाड्रेटिक में, तो 4.3 एक्सरसाइज आपको डिलीटेड है, लेकिन अगेन वही वाली बात है, 4.3 में पर्टिकुलर एक मेथड है जिसको बोलते हैं कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड, वो डिलीटेड है। अब इन्होंने तो पूरी एक्सरसाइज ही डिलीट कर दी नई बुक में, लेकिन इसकी जो वर्ड प्रॉब्लम इसमें भी है वो हमारे पूरे काम की हैं और आते भी हैं क्वेश्चंस, ठीक है। तो अगेन वही है कि वर्ड प्रॉब्लम्स या तो आपके पास ओल्ड बुक है, ठीक है, या ओल्ड NCERT की पीडीएफ है, तो आप उससे वर्ड प्रॉब्लम कर सकते हो। ज्यादा है मैं टेलीग्राम पे एक काम करूंगा, टेलीग्राम पे इसकी भी पीडीएफ डाल दूंगा और एक काम करूंगा ओल्ड NCERT की, ओल्ड NCERT की पीडीएफ डाल दूंगा। तो आपको क्या करना है, सिर्फ वर्ड प्रॉब्लम कर लेना है 4.3 का पुरानी बुक से, ठीक है। और अगर आप नहीं करना चाहते हो, आप NCERT नहीं छूना चाहते हो पुरानी पुरानी पीडीएफ, तो अगेन प्लेलिस्ट में जाना, आपको वन शॉट वीडियोस मिलेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिलेंगे, उनको आपको करना है, ठीक है, वो लेटेस्ट syllabus के हिसाब से ही है। अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में कोई डिलीशन नहीं है, ठीक है, कुछ भी डिलीट नहीं है, सब पढ़ना है। ट्राइंगल्स में 6.4, 6.5, 6.6 ये कंप्लीटली डिलीटेड है, आपको ओल्ड NCERT छूने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये बिल्कुल डिफरेंट चीजें थी और ये डिलीट हो गई हैं, ठीक है। फिर आता है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री 7.3, 7.4, इसमें भी मैं कहूंगा आपको कोई ओल्ड NCERT छूने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये डिलीटेड है 7.3, 7.4। ट्रिग्नोमेट्री में 8.3 डिलीटेड है, इसमें भी आपको नहीं छूना है, ठीक है। एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री में क्वेश्चन नंबर 16 डिलीटेड है, एक ही क्वेश्चन डिलीटेड है, इसमें भी आपको ओल्ड NCERT छूने की जरूरत नहीं है। सर्किल में कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है, ठीक है। कंस्ट्रक्शन पूरा चैप्टर ही डिलीटेड है, फुल, फुल चैप्टर डिलीटेड, ठीक है। एरिया रिलेटेड टू सर्किल में 12.1 और 12.3 डिलीटेड है, और मैं कहूंगा ये दोनों ही अगर एक्सरसाइज आप कर लोगे तो आपकी अप्रोच अच्छी रहेगी और आप अच्छे क्वेश्चंस कर पाओगे, कोई बुराई नहीं है। और ये ऐसी एक्सरसाइज है ना, आप इसको डिनाई नहीं कर सकते हो कि सर ये हमें आता नहीं, क्योंकि इसमें देखो, इसमें बेसिकली 12.1 में सर्किल का एरिया यूज हुआ है, सर्किल एरिया। अब ये तो नाइन्थ क्लास में भी होता है तो कोई डिनाई नहीं कर सकता है। ऐसी जो 12.3 है वो 12.2 पे बेस्ड है जो कि syllabus में है।
तो वो इसका एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस हैं, तो आप इसमें भी डिनाई नहीं कर सकते। तो मैं कहूँगा अगर आपको अच्छे क्वेश्चंस करने तो आप ये दो एक्सरसाइज कर सकते हो, कोई बुराई नहीं है। तो मैंने मोटा मोटा बोलूँ तो अभी तक तीन चैप्टर ऐसे बोले जो आप पुरानी बुक से थोड़ा रेफरेंस ले सकते हो, जैसे linear equation two variable, word problem, quadratic का 4.3 का वर्ड प्रॉब्लम, और यहाँ पे एरिया रिलेटेड टू सर्कल में 12.1 एंड 12.3 कर सकते हो आप, ठीक है, क्योंकि अभी आपके पास टाइम है। Surface and area and volume में 13.3, 4, 5 जो ऑप्शनल है वो डिलीटेड है, इसमें ठीक है, नहीं करोगे कोई दिक्कत नहीं है। फिर हमारे स्टेट्स है 14.4, नहीं करो कोई दिक्कत नहीं है, और प्रोबेबिलिटी 15.2 नहीं करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो समझ में आ गया, मैंने सारे चैप्टर्स कवर कर दिए। तो अगर देखें तो तीन ऐसे चैप्टर्स हैं जिनमें अगर आप चाहो तो ओल्ड NCERT का यूज कर सकते हो। चैप्टर नंबर 12, अब नाम बदल गया तो मैं बोल देता हूं चैप्टर का नाम एरिया रिलेटेड टू सर्किल, ठीक है, क्या एरिया रिलेटेड टू सर्किल, एक ये चैप्टर, इसको आप रिलेटेड टू सर्किल, और pair of linear equation, pair of linear equation and quadratic. तो यहां पे इन दो चैप्टर की अगर मैं बात करूं तो यहां पे आपको एक्स्ट्रा पुरानी बुक से अगर कर पाओ तो वर्ड प्रॉब्लम कर लेना, ठीक है, जो Syllabus के अंदर है तो वर्ड प्रॉब्लम ज्यादातर Syllabus में है तो आप उनको कर सकते हो, बाकी स्किप कर देना। और एरिया रिलेटेड सर्कल अगर आपका मन हो तो कर लेना, नहीं तो ठीक है, लेकिन दो चैप्टर तो पक्का करने। तो इस तरीके से आप करोगे तो आपको बढ़िया मिलेगा। बाकी देखो सीधी बात, टेंथ क्लास में सिर्फ NCERT तो पढ़ना नहीं है, आपको बहुत कुछ प्रैक्टिस करना है, उस चैनल पे बहुत कुछ अवेलेबल है। अगर आप Playlist पे एक बार चेक करोगे तो आपको चाहे एमसीक्यू की प्रैक्टिस करनी तो उसकी भी एक Playlist बनी हुई है, PYQs करना है उसकी भी Playlist बनी, हर वो चीज़ अगर आपको टॉप 100 में 100 स्कोर कर, करना है तो वो हर चीज़ यहाँ पे अवेलेबल है आपके लिए, ठीक है, समझ रहे बात को। तो इस तरीके से आपको करना है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुआ होगा। कमेंट सेक्शन जरूर बताना और लाइक वाइक कर देना वीडियो को, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तो अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहना। लास्ट में एक ही बात बोलूंगा, आप सभी सफल हो। धन्यवाद।